यदि वाक्य की क्रिया अपूर्ण भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल की हो, तब भी उसके कर्ता के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है। जैसे तुम दौड़ रहा था, देखिए ये दौड़ रहा था, रहा था, रही थी, रहे थे, जिस वाक्य की क्रिया में लगा हुआ हो वह समझिए कि वह अपूर्ण भूतकाल की क्रिया है। अपूर्ण भूतकाल की क्रिया के कर्ता के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है, इसीलिए तुम दौड़ रहा था कि कर्ता के साथ ने विभक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है। उसी तरह से अगला वाक्य है, मैं पुस्तक पढ़ता हूँ। पढ़ता हूँ यानी वर्तमान काल की क्रिया है। ये पढ़ता चूंकि सकर्मक है, किंतु यह वर्तमान काल की क्रिया है और कोई भी क्रिया यदि वह वर्तमान काल की हो तो उसके कर्ता के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है। इसीलिए कौन पढ़ता है, कौन पढ़ता हूँ, मैं, मैं यहाँ पर कर्ता है, इसीलिए मैं के साथ कर्ता के ने चिन्ह का प्रयोग नहीं किया गया है। अगला वाक्य है, वह मेला देखेगा। देखेगा, देखिए देखना तो सकर्मक क्रिया है, किंतु देखेगा क्या है, भविष्यत काल की क्रिया है। तो यदि किसी भी वाक्य की क्रिया यदि भविष्यत काल की हो तब भी उसके कर्ता के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है, इसीलिए ये देखेगा भविष्यत काल की क्रिया है, इसीलिए इसके कर्ता के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होगा। कौन देखेगा तो वह, वह यहाँ पर कर्ता है, इसीलिए इसके साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होगा। कहने का मतलब ये हुआ कि भी वाक्य की क्रिया यदि अपूर्ण भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल की हो तो उसके कर्ता के साथ ने चिन्ह का प्रयोग नहीं होता है।